या अल्लाह, अब मैं बोलूंगी तो बोलोगे कि बोलती है। शीरीन, इस घर में हो क्या रहा है? मैंने सुना वो zoya फिर वैसे वाहियात कपड़े पहनकर बैठी थी और तुमसे जुबान लड़ा रही थी।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं था, लेकिन हाँ वो कपड़े नहीं बदलना चाहती थी।
हाँ तो ऐसे ही तो तहजीब की मौत होती है। पहले थोड़ा सा नानुकुर करेगी, उसके बाद खुलकर मना करेगी, फिर लड़ाई झगड़े करेगी और खुदा ना करे उसके बाद तुम्हारे लड़के को तुम्हारे खिलाफ कर देगी। जीन्स वाली जादूगरनी।
ओहो भाभी, आपको ऐसा लगता है? लेकिन वो ऐसा क्यों करेगी?
शीरीन, वो ऐसा इसलिए करेगी क्योंकि वो बाहर वाली है, उसकी तमीज, तहजीब, खानदान सब कुछ हमसे अलग है। हाँ, हुमैरा होती तो बात ही कुछ अलग होती, लेकिन क्या करें, किस्मत ने zoya को तुम्हारी बहू बना दिया। क्या करें शीरीन?
भाभी, अयान ने जो किया है उसका मुझे बड़ा अफसोस है।
पूरा एपिसोड देखिए ज़ी फाइव पर।
माशाअल्लाह, आप तो निखर गई हैं, निखर।
अच्छा, मैंने दो तरीके की हल्दी का इंतजाम किया है, एक गीली हल्दी है, एक सूखी हल्दी है। तो जिसको जो लगाना है वो वही लगाए। ओके, मैंने अपना काम कर दिया है, अभी आप लोग स्टार्ट कीजिए।
अरे दुल्हन की नजर कौन उतारेगा?
अब हुमैरा बाजी, क्योंकि हम दोनों में ना ये डील बहुत पहले साइन हो चुकी है कि जब निखत बाजी का निकाह होगा ना तो सब काम हुमैरा बाजी करेगी, और जब हुमैरा बाजी का निकाह होगा तो सब काम मैं करूंगी। <laughs> लेकिन ये बात तो मैंने सोची नहीं कि मेरे निकाह में सब काम कौन करेगा।
जाइए बेटा।
ये रस्म तो दुल्हन की भाभी को करनी चाहिए।
अब अयान का निकाह हो गया है, अगर नहीं हुआ होता तो बात कुछ और होती। अब इस घर में बहू आ गई है, इसलिए हल्दी तुम लगाओगे। अब जो बरसों से रिवाज चलते आ रहे हैं उसे तो निभाना ही पड़ेगा, क्यों? हाँ zoya, तुम हल्दी लगाओगे। नुजरत हल्दी की थाल लेकर आओ।
जी जी।
हल्दी भी लगाना और नजर भी उतारना। लो बेटा। zoya लो बेटा, ये तुम्हारा हक है और फर्ज भी बेटा। जाओ।
पहले तो आप हमारे लिए कितने शेर सुनाया करते थे। अरे अयान मियाँ, जाते जाते एक शेर हमें भी सुना दीजिए।
<clears throat> अर्ज किया है।
इरशाद इरशाद।
वाह क्या बात, कि नींद किसी और की हुई पर ख्वाब तुम्हारे हैं।
हाय,
नींद किसी और की हुई पर ख्वाब तुम्हारे हैं, अयान अहमद खान दिल से आज भी कुंवारे हैं।
वाह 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 वाह।
वाह क्या बात।
ओहो, तो तभी हमारे लिए इतने सारे तोहफे लाए हैं।
<laughs> जी नहीं, दरअसल ये तोहफे
हमें पता ही आप हमारे लिए लाए हैं।
जी नहीं, एक्चुअली ये तोहफे मैं किसी और के लिए लाया हूँ, लेकिन आपके लिए मैं बाद में ले आऊंगा, I promise.
और ना दे तो?
जी ना दे मतलब, अरे प्लीज प्लीज मेरा बैग दे दीजिए please. Shazia bag, Shazia bag दे दो please, I need the bag Shazia.
और अयान, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? अरे लड़कियों के रस्म है, तुम्हारा यहाँ कोई काम ही नहीं है। जाओ जल्दी से जाकर तैयार हो। वैसे भी हसीना के घर जाना है फरहान की हल्दी लेकर। हजार काम है, दूल्हे के कपड़े, तोहफे, कितना कुछ है। और यहाँ दुल्हन का भाई है कि उसे हल्दी से फुर्सत ही नहीं है।
और ये दूल्हे के कपड़े कहाँ हैं?
वो मुमानी हुमैरा बाजी के पास है, उन्होंने डिजाइन करवाया था ना।
हाँ तो हुमैरा जाओ ना, निकालो कपड़े। तुमको भी तो अयान के साथ जाना है।
जी अम्मी। लेकिन भाभी, अयान के साथ तो zoya को जाना चाहिए।
क्यों शिरीन? अरे अयान के साथ हुमैरा क्यों नहीं जा सकती?
अम्मी रहने दीजिए ना।
क्यों रहने दूं हुमैरा? शीरीन तो पता नहीं नई नई रस्में निकाल रही है।
मैंने कौन सी नई रस्म निकाली है भाभी? निकाह तो बहुत पुरानी रस्म है। इन दोनों का निकाह हो चुका है, इन दोनों को साथ जाना चाहिए। और फिर हसीना भी को क्यों मौका दे? पता नहीं क्या बातें बनाएंगी।
अम्मी मैं अकेले चले जाता हूँ ना, ठीक है?
नहीं, फरहान को हल्दी लगेगी और हल्दी बहू लगाती है। zoya, तुम जाओगे इसके साथ। जाओ बेटा, अयान लेकर जाओ।
जी
जाओ।
अब एक्चुअली ये कपड़े गीले हैं। गीले कैसे हो गए? ओ हाँ, कल रात बारिश हो रही थी ना। पर कल रात तो आप घर पर ही थे ना?
आइंदा बिना पूछे हमारे कमरे में मत आइएगा। वो क्या है कि हमें पसंद नहीं हमारे कमरे में आकर कोई सामान छेड़े। यहाँ जो चीजें जैसी रखी है हमें वैसे ही पसंद है।
जी माफ कीजिएगा।
Zoya, I am really really very sorry, मुझे सच में दिखाई नहीं दिया कि तुम वहां खड़ी थी। I am sorry.
क्या हुआ, अभी भी नाराज हो मुझसे? तुम उस चीज?
तुमसे नाराज नहीं हूं मैं, उन सब लोगों पे नाराज हूं मैं। तुमने देखा, एक छोटी सी बात है कि हल्दी गिर गई तो गिर गई ना। इस सबको इतना इलेबोरेट करके इतनी रोमांटिक मोमेंट बनाने की क्या जरूरत थी? दूल्हा दुल्हन है, इनकी तो वैसे भी हल्दी नहीं हुई, चलो अच्छा हुआ इसी बहाने हल्दी की रस्म हो गई, ये वो। मतलब इनकी खुद की लाइफ में कोई एक्साइटमेंट नहीं होती, दूसरों की लाइफ में इतना इंटरेस्ट लेते हैं ये लोग।
एब्सोल्युटली राइट, ये बात तुमने बिल्कुल सही कही। अब zoya तुम ही देखो, ये फुप्पियों और खालाओं की जिंदगी में होता क्या है। कोफ्ते तुमने आज बड़े हार्ड बना दिए, गले से उतर नहीं रहे नीचे। कल रात को जो दाल गोश्त बनाई थी वो तुमने फ्रिज में रखी नहीं, वो खराब हो गई। और प्याज के भाव तो इतने बढ़ गए कि पूछो मत, मटन चिकन घर पे बन नहीं रहा, सेहत उतरती जा रही है।
पूरा एपिसोड देखिए ज़ी फाइव पर।